आज सभागरों में शद्धा वालकर के मामले में सभागरों की ये भावना थी कि जिस प्रकार के मामले बढ़ रहे एक प्रकार से ये सारा लौ जिहाद का जो प्रकरण है ये महाराष्टर में भी बड़े पहमानी पर दिखाई पड़ता है उस पर हमने आश्वस्त किया है कि अलग अलग राज्जों ने इसमें जो निर्णे लिए हैं जो कानून तयार किये हैं उन सभी का अभ्यासम करेंगे महराष्टर के उपमुख्यमंत्री देवेंद पर्णवीस ने कहा कि उनकी सरकार अन्य राज्यों में विधेकों और अधिनियमों के विस्तृत अध्यान के बाद लब जिहाद के मुद्दे पर अंतिम फैसला लेगी उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि अंतर धार्मिक विवाहों का अधिरूद नहीं किया जा रहा है पर्णवीस ने राज्य विधार मंडल से कहा हम आन्य राज्यों में अध्यान करेंगे और फिर मामले में उचेत निर्डाय लेंगे आज सभागुरों में शद्धा वालकर के मामले में सभागुरों की ये भावना थी कि जिस प्रकार के मामले बढ़ रहे हैं एक प्रकार से ये सारा लौ जिहाद का जो प्रकरण है ये महाराष्टर में भी बड़े पैमानी पर दिखाई पड़ता है उस पर हमने आश्वस्त किया है कि अलगलग राज्जों ने इसमें जो निर्णे लिये हैं जो कानून तयार किये हैं उन सभी का अभ्यासम करेंगे और उसके आधार पर हम लोग एक उचित निर्णे लेंगे कि जिसके कारण इस प्रकार से शड़यंत्र रचकर कोई भी महला या कोई भी लड़की प्रतारित न हो इस प्रकार का काम हमारी सरकार करेगी पर्णवीस ने आश्वासन दिया पूरी तरह से अध्यान के बाद ही सरकार एक नए अधिनियम या मौझूदा कानूनों में शंसोधन के बारे में फैसला लेगी और जो भी अच्छा है उस पर सरकार विचार करेगी उन्होंने बाद में मीडिया से बात करते हुए कहा कि सरकार अंतरधार्मिक विवाह के खिलाफ नहीं है जैसा कि कुछ हलकों में माना जाता है श्रद्धा वाकर मामले के मद्देनजर लब जिहाद कानून की संभावना पर सवालों का जवाब देते हुए पढ़नवीस ने कहा कि श्रद्धा के परिवार के लोगों ने उनसे मुलकात की और न्याय की मांग की है उन्होंने पालगर पुलिस द्वारा श्रद्धा की शिकायत की जाच करने में कतित देरी और उसके बाद उस याचिका को वापस लेने की जाच की भी घोशना की पढ़नवीस ने बताया कि कुछ मांगे की गई है और लगभग 40 संगठनों ने इस तरज पर एक कानून बनाने की मांग की है पिछले हफते राज्य सरकार ने अंतरधार्मिक विवाहों के ऐसे उधारनों का पता लगाने के लिए एक पैनल का गठन किया था जिनमें महिला अपने परिवार से अलग हो गई थी और ऐसे मामलों में सहायता करती थी उप्तों मुख्य मंत्री देवेंद फर्णवीस ने सदन में कहा कि सरकार शक्ती विधैक लाने के लिए केंद्र से अनुमत्ती मिलने का अंतिजार कर रही है इस विधैक के जरिये महिलाओं और बच्चों के साथ हो रहे अपरादों को रोखने के लिए कानून में शंशोधन कर कड़े सजा के साथ और अधिक जवाब देही तै की जाएगी वीडियो डेस्क अमरुजाला.डॉट कॉंग अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें